नमस्कार दोस्तों क्लास एट माराश्टर स्टेट बोर्ड मैथेमाटिक्स चाप्टर नमबर 15 इरिया प्रैक्टिस सेट 15.6 क्वेशन नमबर 2 मेन क्वेशन नमबर 2 मेन क्वेशन नमबर 1 इससे पहले जो वडियो है उसमें हो चुका है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक और शेर करें और बिल आइकन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें अब देखें यहाँ पर Areas of some circles are given below कुछ circles की areas यहाँ पर दिये गए हैं Find their diameters और उनके diameters Find कर लीजिए तो diameter find करने से पहले हमें Radius find करने होगी है तो यहाँ पर जो value दी गए है वो area of circle की है तो area of circle का हम पहले formula लिखेंगे तो area of circle is equal to Pi into R square तो area of circle है 176 तो हम यहाँ पर 176 लिखेंगे Pi की value 22 by 7 into R square अब जब radius की value find करने है तो R square को right hand side में यही लिखना है और R square के साथ जो भी दो numbers multiplication में है मतलब numerator और denominator इनको left hand side में लेना है तो 176 into 7 denominator में है तो उसे हमें numerator में लेकना है और 22 numerator में है तो उसे हमें denominator में लेकना है तो R square is equal to 176 और 22 इन दोनों को divide करना है cancellation करके फिर multiply करना है तो देखिए directly 7 से divide होता है लेकिन पहले हम 2 से divide करेंगे तो 2 बंज़ा 2, 2 बंज़ा 2 28 बंज़ा 16 28 बंज़ा 16 11 बंज़ा 11 तो वो square root हो जाएगा square root of 56 तो R की जो value होगी 56 के लिए देखिए हमें radius तो 56 हो जाएगी यहाँ पे diameter अगर find करना है तो diameter is equal to 2 into radius तो 2 into square root of 56 centimeter में units हैं तो यहाँ पे भी centimeter में होगा square centimeter में area है तो radius जो है वो centimeter में होगी next जो area दिया गया है वो है 394.24 square meter तो सबसे पहले हमें यहाँ पे area of circle का formula लिखना है तो area of circle is equal to pi r square जो circle का area है यहाँ पे 394.24 यहाँ पे लिखिए पे इकोल टो 22 by 7 pi q value multiplied by radius का square अब यहां का जो decimal point है वो हमें पहले cancel करना है तो 394.24 decimal point हम cancel करेंगे तो denominator में कुछ भी नहीं मतलब 1 होता है 1 के आगे 2 zeros यहाँ पे लिखने है तो decimal point है यहां का cancel हो जाएगा और जो 7 denominator में right hand side में है वो left hand side में numerator में आएगा और जो 22 numerator में है left hand side में denominator में यहाँ पे आ जाएगा अब हमें यहाँ पे cancellation करना है तो cancel करके denominator में 100 तो रखना ही है क्योंकि square जब left hand side में होगा तो square root अगर हम लेंगे तो 100 का square root fine हो जाता है तो 22 से हमें यहाँ पे 29, sorry 39424 को डियाइड करना है तो यहाँ पे 22 है तो 2 से डियाइड होता है तो 2 होन्जा 2, 2 होन्जा 2 11 अब 2 से डियाइड करेंगे यहाँ पे तो 2 अन्जा 2, 2 नाइन जा 18 2 सेवन जा 14, 2 अन्जा 2, 2 तो जा 4 फिर 11 से डियाइड करना है तो देखिए 1 प्लस 7, 8 8 प्लस 2, 10 और 9 प्लस 1, 10 तो हमने यहाँ पे 11 की जो test है 10 मैनस 10 जिरुर आता है 10 और जो रिमेनिंग है 10 प्लस 1, 10 अब यहाँ पे भी 10 आ गया और इनकी बेडिशन 10 इन दोनों के एडिशन का डिफरेंस 0 होना चाहिए या फिर 11 के टेबल में होना चाहिए तो 0 आ गया तो 11 से डियाइड होता है तो 11 बंजा 11 11 से हम यहाँ पे डिवाइड करेंगी 11 बंजा 11 19 मैनस 11 8 87 होगा 11 7 जा 77 15 रिमेंडर होगा 101 11 9 जा 99 2 रिमेंडर 11 जा 22 तो यहाँ पे होगा 1792 multiplied by 7 divided by 100 is equal to R square अब यहाँ पे दिखिए 7 है तो 1792 को 7 से डियाइड करेंगे तो 7 तूजा 14 रिमेंडर 3 39 75 जा 35, 4, 2 76 जा 42 तो यहाँ पे 256 आ गया तो हम यहाँ पे लिखेंगे 256 इंटो 7 इस नमबर के लिए multiplied by यहाँ का 7 divided by 100 is equal to R square अब यहाँ पे क्या करेंगे दिखिए जो square है right hand side में वो left hand side में square root होगा तो हमें जो radius की value मिलेगी वो कैसे मिलेगी दिखिए 215 जो नमबर है उसका हमें square root करना है तो 215 का जो square root है वो है 16 multiplied by 7 into 749 49 का 7 square root 7 multiplied by 10 तो 16 को 7 से multiply करेंगे तो 112 divided by 10 तो एक डिजिट हमें point चोड़ कर देना है तेंसे डिएर करना है तो answer होगा 11.2 meter तो यह होगी radius हमें diameter find करने तो diameter d is equal to 22 radius 2 into 11.2 मतलब 224 22 22.4 meter जो होगी वो diameter यहाँ पे होगी 22.4 meter तर्ड question है देखे 12,474 square centimeter area of circle दिया गया है तो area of circle का formula लिखना है pi r square तो यहाँ पे जो circle का area है 12,474 हमें area of circle लिखना है pi के value 22.7 into radius square तो 12,474 multiplied by 7 से multiply फिर 22 से divide is equal to r square तो radius square is equal to अब देखें इन दोना numbers को r से divide होगा तो 21 से 2,21 से 2 2,6 से 12,22 से 4,23 से 6,27 से 14 फिर 11 से डियाड करना 11 इलेवन इलेवन 5 जा 55 55 प्लस 7 तो 73 हाँ पे होगा तो 11,6 जा 66 73 माइनस 6 माइनस करता है तो 7,7 77,11,7 जा 77 तो 567 तो दीखें 567 को 7 से divide करेंगे तो 567 को क्यों 7 से divide करना है क्योंकि यहाँ पे एक 7 फैक्टर है तो 7 8 जा 56,7 बन जा 81 तो यहाँ पे 81 इन्टू 7 इन्टू 7 हम लिख सकते है तो radius square is equal to 81 इन्टू 7 इन्टू 7 तो जो square है right hand side का left hand side में square root हो जाएगा तो square root of 81 इन्टू 7 इन्टू 7 तो radius की value देखें क्या होगी 89 का square root होगा 9 49 multiply करेंगे तो 49 49 का square root होगा 7 तो radius की value होगी 9 7 से 63 तो 63 cm radius होगी हमें find करना है diameter तो 2 into radius 2 multiplied by 63 63 को 2 से multiply करेंगे तो 126 cm यह हो जाएगे हैं आपे diameter तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों अगे अभी दो questions हैं question number 3 और 4 प्रैक्टिसेट 15.6 में भी और फिर उसके बाद जो चप्टर है इरिया वो समाप्त हो जाएगा फिर और दो next chapters हैं एक वोल्यमेंड एक है वोल्यमेंड शर्पिस इरिया और दूसरा है सर्कल आर्क्स एंड कोड्स ऐसा कुस्तों चप्टर है लास्ट चप्टर है अभी दो चप्टर रहे गए हैं तो स्कूल शुरू हने से पहले ही हमारा जो समाप्त हो जाएगा तो आपको आसानी से मतलब बहुत टाइम मिलेगा वीडियो देखने के लिए तो वीडियो वाच करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद